दोस्तों, जिस तरीके से हमारे कोल कर्मचारियों को हर महीने सैलरी मिलती है, ठीक उसी प्रकार से हर वर्ष हमारे कोल कर्मियों को बोनस की आस लगी रहती है। इस वर्ष जो है अपना कितनी बोनस आने वाली है, इसी टॉपिक पर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। बोनस को लेकर के बैठक जो है कंफर्म हो चुकी है, 27 सितंबर को ये बैठक होगी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बड़ी खबर दे दूँ कि दोस्तों डीजीएमएस एग्जाम के लिए हमारे पास multiple choice question MCQ notes available है। शॉर्ट नोट्स हमने तैयार किया है, जिसमें आप लोगों को FMC, SMC, foreman, overman, mate, blaster, JT, surveyor सभी के लिए नोट्स अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों नोट्स हिंदी एंड इंग्लिश दो लैंग्वेज में अगर अवेलेबल है। आप लोगों को बता दें कि इसके अलावा माइनिंग मेट, माइनिंग फोरमैन के लिए 1 सितंबर से कोचिंग स्टार्ट हो रही है, तो कांटेक्ट जरूर करें, नंबर सामने है। दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कोयला कामगारों को लेकर के 1 लाख रुपए बोनस देने की मांग उठी है। 27 सितंबर को यह बैठक होगी कोल इंडिया लिमिटेड। इसके अलावा जो है हमारे मजदूर यूनियन के जितने भी बड़े नेता हैं साथ में वो बैठक करेंगे। यह बैठक उम्मीद है कि आपका जो है कोलकाता में यह 27 सितंबर को बैठक होगी। कोल इंडिया लिमिटेड इसके अलावा एक अनुषंगिक कंपनी है सिंगरेनी कॉलरीज कंपनी लिमिटेड, जिसको हम लोग शॉर्ट में कहते हैं एस सी सी एल। इस प्रकार से जो है दोनों कंपनी को मिला दें तो लगभग दो लाख अस्सी हजार कर्मचारियों को इस बोनस की राशि मिलने के अनुमान है। आपको बता दें कि 27 सितंबर को मैनेजमेंट यूनियन के साथ जो है अपना बैठक आयोजित होगी। इस बैठक में फैसला निकल करके आएगा कि कितना बोनस दिया जाना है। अभी एचएमएस की तरफ से ये कहा गया है कि कम से कम 1 लाख रुपए बोनस जो है हमारे कोयला कर्मचारियों को मिलना चाहिए। 1 लाख रुपए से कम पर जो है हम लोग बोनस में नहीं मानेंगे, क्योंकि लगातार कोल इंडिया लिमिटेड जो है प्रॉफिट में चल रही है। इसमें जो है आपका सी I L यानी कि कोल इंडिया लिमिटेड मैनेजमेंट ने चारों यूनियन के प्रतिनिधि, जिसमें बीएमएस से सुधीर घोरडे, जयनाथ चौबे का नाम प्रबंधन को भेजा गया है। इसी प्रकार से एचएमएस से नाथूलाल पांडे, शिवकांत पांडे, एटक से रामेंद्र कुमार और सीटू से जो है अपना डीडी रामानंदन जी का नाम शामिल किया गया है बोनस की बैठक में। यह बैठक में अपना जो है क्लियर निकल करके आएगा सामने कि कितना रुपए जो है वो बोनस का मिल सकता है। पहले ये अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि लगभग पचासी हज़ार रुपये तक बोनस मिल सकता है। अब जो है अनुमान है कि यह बोनस की राशि बढ़ करके जो है आपका लगभग 1 लाख रुपए तक की मांग की जा सकती है। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि एचएमएस ने 1 लाख रुपए बोनस प्रदान करने जाने के लिए जो है अपना मांग रखी हुई है। 2021 में कोयला कर्मचारियों को बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये जो है बोनस के तौर पर मिले थे। अब इस वर्ष हमें देखना होगा, उम्मीद है कि लगभग जो है इससे बढ़कर मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। इनके अलावा कोचिंग या नोट्स के लिए आप लोग संपर्क ज़रूर करें। मेरा नंबर आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है।